दोस्तों आज की कहानी है सासुमा खुद को भूखा रख कर कैसे सब का पेट बरूं दोस्तों कहानी सुरू करने से पहले अगर आपने सेनल को सबस्क्राइब नहीं कियाओं तो कर लीजिए ताकि आपके पार्स पांस सके अर नया वीडियों संगीता ने पर्दे के पीसे से जाक कर देखा सब खाना खा रहे थे वह उदास हो गई उसे काभी भूख भी लगी हुई थी उसका मन मसर आता पर वह सुब थी और अपने बारी का इंतजार कर रही थी तभी उसकी सास ने आवास दगई अरे संगीता दामांग बाबू के लिए थोड़ी खीर तो लाओ खीर सुन कर उसके गालों पर आशु मोत्यों जैसे समकने लगे अपने माय के में वह एक साथ सार कटोरी खीर पी जाती थी उसके घर वाले उसके सारी नखरे सेते थे यह नहीं खाऊंगी वह नहीं सहिए यह तिका वह ज्यादा खटा मीठा कमे जाने किया किया पर अब वह सार दिन पूरानी रोटियां भी हसकर खा लेती थी उसकी सास मरणा निनी ने उसे समझाया था बव तुमारे गर का पता नहीं पर हमारे यह पहले गर की मरद और बच्चे खाते फिर और गर की बव तो सबसे आखिर में खाती हैं संगीदा सोसा करती थी इस भूख को ये रीती रिवाज कौन सिखाई ये तो किसी की कुछ नहीं सुनता एक बार सिंगदा ने फरीज में पड़ा एक डिबा देखा उसने जब खोला तो देखा उसमें गुलाब जामून थे जैसे भी वो एक टुगड़ा मूं में डालने वाली थी तभी पीसे से उसकी सास ने टोगते हुए कहा बहुँ भूरा मत मानना गुलाब जामून अमन को बहुत पसंदे हम तो औरते कुछ भी खालेगी ना मिले तो भी कोई बात नहीं संगीता अपने गर की राजगुमारी थी उसे गर में कभी भी कोई भी किसी भी सीज के लिए उसे ना नहीं करता था पर ये तो ससुराल था अपना दरज सुभाते हुए स्विंग दालने डिबाब फ्रीज में वापस रख दिया उसका आतम समान भी नहीं माना कि वो उस गुलाब जामून को खाये आज का दिने जव भूख से ब्याले परावनी भूख जाईर भी नहीं कर सकती संगीदा खीर का बरत बरतन लेकर बार आईवर नी नकली हसी लेकर संगो खीर परोसने लगी उसके हसी के पीसे का दरज कोई नहीं देख सकता था उसका पती अमन भी कभी वा दरज बाप न पा अरे संगीदा लामान बाबू को थोड़ा और खीर दो संगीदा ने खीर परोसा और पानी लाने के बाहने से अंदर सली गई संगीदा मां की तस्विर पकड़ कर खुब रोने लगी भूख लगी है मां आपकी बहुत याद आ रही हैं संगीदा ने कभी अपने घर में इस बेदबाब की बात नहीं बताई थी दामान के लिए डेरो पकवान और बहु के साथ बेवार उसके घरवादे दुखी वो जाएंगे वोने बड़ी सांसे उसकी साधी करवाई थी अगर उन्हें पता लगता कि उनकी इकलोती बेटी के साथ ऐसा वेवार हो रहा हैं उनका देल तूट जादा संगीदा की पसन ना पसन की किसी को पता भी नहीं था अमन भूरा नहीं था पर उसकी परवरिस ऐसे घर में हुई थी जा औरतों के लिए अलग मर्यादा थी अमन मिलकुल अमने पीता जैसा था सिंगदा को अपनी साथ को देखकर हैरानी होती थी बला एक ओरतों कर दूसरी ओरत का दरत नहीं समझ सकती क्यों वा दूसरी ओरत के लिए बदलाव नहीं लाने की कोशिस नहीं कर सकती सिंगदा की सास मरना दिनी और सस्राल वाले साथे थे कि वा बिलकुल मरना दिनी जैसे ही बंजय सिंगदा कोशिस भी कर रही थी पर वा मा बनने वाली थी उससे भुख बरदास्त नहीं हो रही थी उसका साथ्वा महिना सालू था उसने अपने हाँ से मा की तस्वीर हटा कर सोनो ग्रापे की रीपरोट पकड़ते वे का भगवार मुझे बेटी ना देना उसने अपने पेट को इस परस किया तो उसे ऐसा लगा जैसे उसका बच्चा कहरा हो मा मुझे बुख लगी है सिंगदा इसी सोस में डूबी थी कि असानक उसका फोन बचा और उसने जल्दी से फोन उठा लिया मानोवा इसी का इंदजार कर रही थी मा आपको कैसे पता सर जाता है पगणी कैसी है तू समय पर खाना तो खा रही है ना तेरे लिए लडू बनवा रही थी तभी तेरी याद आ गई दामान बाबू ने काम वाली तो रखवाई है ना बस तु सेत और खान पान पर दियान ते हुजे तो तेरे जैसे प्यारी सी गुडिया ही साई ये मा की बाते सुनकर सिंगदा रोख पड़ी और मानो जैसे उसके दिल से आवाज नितली भूख लग रही है मा क्या हुआ मेरी बच्ची उन लोगों ने कुछ क्या क्या तुझे तुने खाना क्यों ने खाया तु कुछ सुपा रही है ये मैं जान गई थी पर क्या ये नहीं समझे भाई बदा मुझे क्या हुआ खाने को मिल जाता है मा परसंग साते हैं मैं आखिर में खाऊं मुझे बहुत भूख लगती है सब देर से और अपने समय से खाते हैं ऐसे में मैं क्या करूं जी जा जी जी पशन ना पशन को सब को कितना ख्यार है पर पशन तो सोड़ो कभी तो अच्छा कुछा ही मिलता है शिंगदा ने रोते हुए का तु मेरी ही वाला देना सर्सुर्याल में अदला बदला तो नहीं हो गई सेरनी बेजी थी शूया क्या से बन गईयां तो सब को सुब कराई देती थी वहां क्या बदल गया और तुने अमन को ये सब बताया उसके सामने हो रहा है ना ये बेदबाव तुझे और कोई तखली पर नहीं सिंगदा की माने उसे सवर में पूसा अमन अच्छी है मा में उन्हें साथी भी हो पर इन सब सीजों में कुछ कहते नहीं उनकी मा भी तो कुराना खाना भी खुशी से खानेगी अपने दामान को नहीं देगी पर उमीद करती है कि मैं खालो सुपसा खुशी से पर मुझे से नहीं होता ये सब लोगों को ये बेदबाव कोई कारण नहीं लगता पर क्या दामान और बहु को बराबर प्यार और इजद नहीं देना सबसे बड़े ताफ से बात करते फिर भी उन्नी को सर पर सड़ाया जाता है क्यों मा संगीधा ने का तो फिर तो एतने दिन शूप कैसे रही हमने तो तुझे ऐसे नहीं पाला था तो खुद में ऐसी नहीं थी समान और प्यार अपनी जगह है और आदम समान अपनी जगह है तुझे मुख खोल कर अपने डेर खड़े ओना होगा कल को तेरी बच्ची हुई और उसके साथ भी यहीं सब गातों क्या करेगी रोती रहेगी मैं और तेरे पापा हमेशा तेरे साथे पर उमर भी हो रही है हमारी किसी पर भी निर्वर्म तो अपने यहीं नहीं अपनी बच्ची के लिए तुझ मुख खोल संगीदा ने अपनी मा की बात सुनकर सोसा अगर उसे बेटी हुई तो वो उसे क्या सिखाएगी मुझे से तेरी बुख देखी नहीं जाती क्या तुझ देख पाएगी अपने बच्चे को बूखा संगीदा खुद पड़ी नीखी होकर अपने लिए बोल नहीं पा रही उसकी बच्चे भी भूखी रह गई तो मैं समझ गई मा कवकर संगीदा मुश्कुराई मैं आपको बात में फ्रॉन लगाती हूँ संगीदा खाने के टेबल पर गई और पलेर निकाल कर अपने लिए खाना लेने लगी सब उसकी और हैराने से देख रही थी सिंगदा की सास मरना दिनी ने उसे रोकने की कौसिस की तो संगीदा ने का मा बाबा दिजी जी जाजी और अमन मुझे भूख लगी और बहुत पर बवती होने के पहले से मुझे से भूख बरदासत नहीं होती हमारे गर में ऐसे कोई नियम नहीं ते जीसको जब भूख लगती है वो खा लेता है अब भूख को कैसे समझाओ रीती रिवाज आप सब को जब खाना है खाए मैं परोस दूंगी पर मुझे जब भूख खाना नहीं खाते मैं तो बस आपकी खुशी के लिए सब कर रही थी क्या आप जीजाजी को बासी खाना देगी अब नहीं होता मुझे भी खीर गुलाब जामुन और हां पनीर के सब्जी जो आप स्रफ जीजाजी दिदी और अमन के लिए रगती हैं पसंदे मैं गर्भवत्ती हूँ फिर भी किसी को मेरी भूख की कोई परवा नहीं है तो मैं अपनी पसंद से ही खाओंगी माजी आप मुझे अपने जैसे बनाने की पॉसिस ना करे मैं नहीं हूँ आप जैसी ना बना साथी वो खुद को भूखा रख कर क्या से सब का पेट बरूं क्या मैं इंसान नहीं क्या बव को भूख नहीं लगती वेरा ये फ्यासला है मेरे भूख पर कोई पावमती नहीं होगी इतना क्या कर सिंगदा मजे से खाने का सवाल ने लगी हमन और उसकी साजनी सिंगदा को खाना परूसा सिंगदा अपने पेट की और देख कर मुश्कुराई जो कावर नहीं कर पाई उसकी आने वाली संतान ने उसके लिए कर दिया सिंगदा ने अपने पेट को सप्रस की और अपने बच्चे को धन्यावाद दिया उसके बच्चे ने और उसकी मा ने उसमें ये एसास दगाया सिंगदा मुश्कुरा कर खाने लगी और उसने पेट बर कर खाया